मौसम से जुड़ी जानकारी और live मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
अगले कुछ घंटे में इन जिलों में होने वाली भारी बारिश, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। आपको बता दें, देश के कई राज्यों में पिछले कुछ दिनों से शीतलहर जैसी स्थिति बनी हुई है। सुबह से ही कोहरा छाया हुआ है, जिसकी वजह से लोगों से, लोगों का घरों से निकलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। इसके चलते बच्चों को स्कूलों की छुट्टी घोषित कर दी गई है। इतना ही नहीं, इनके सब के बीच कई राज्यों में पिछले कुछ समय से हल्की बूंदाबांदी हो रही है, जिसकी वजह से ठंड और ज़्यादा बढ़ गई है, जिसकी वजह से लोगों को घर से बाहर निकलने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बारिश के कारण सुबह से ही तेज कोहरा देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से घूमने फिरने वालों को भी परेशानी हो रही है। इसके चलते लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू एंड कश्मीर में हल्की बारिश हो सकती है। इतना ही नहीं 18 और 20 जनवरी को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। दिल्ली एनसीआर के साथ ही पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ठंड का मौसम बना हुआ है। बता दें, आईएमडी ने छत्तीसगढ़ और झारखंड में झमाझम बारिश का अलर्ट जारी किया है। इन दोनों राज्यों में दो दिनों तक मौसम खराब रहेगा। मध्य प्रदेश में भी कई दिनों और कई हिस्सों में घना कोहरा छाया रह सकता है। राजस्थान में मौसम इस वक्त कुछ गर्म तो कहीं कहीं बहुत ठंडा है। हिमाचल के तराई क्षेत्रों में पश्चिमी विक्षोभ का असर खत्म होने के साथ ही मौसम में बदलाव आ गया है। खिली हुई धूप और उत्तरी हवाओं का दबाव कम होने से मौसम केंद्रों पर तापमान में उतार चढ़ाव दर्ज किया जा रहा है। मौसम विभाग ने अगले चार दिन के लिए सीकर, चूरू, झुंझुनू जिले में शीतलहर के साथ कोहरे का येलो अलर्ट जारी किया है। इससे तेज सर्दी के आसार हैं। इधर सीकर में सोमवार सुबह से मौसम बदल गया है। धूप में तलखी के कारण सर्दी से काफी हद तक राहत रही। दोपहर बाद आंशिक बादल छाए रहे और उत्तर पूर्वी हवाएं चलने से नमी बढ़ गई। इससे एक बार फिर बारिश के आसार बने रहे। शाम को सर्दी बढ़ गई। सात जिलों में शीतलहर का अलर्ट जारी किया गया। राजस्थान में इन दिनों कई जिलों में शीतलहर का असर देखने को मिल रहा है। मौसम केंद्र जयपुर के मुताबिक सात जिलों में शीतलहर का अलर्ट जारी है। इसमें अलवर, भरतपुर, झुंझुनू, सीकर, चूरू, हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर शामिल हैं। उत्तराखंड में आज शाम से ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के हिमालयी क्षेत्र में दस्तक देने के आसार हैं। इससे बुधवार और गुरुवार को उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में हल्की बारिश और हिमपात की संभावना जताई गई है। आज मैदानी क्षेत्रों में कोहरे का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मैदानी क्षेत्रों में फिलहाल कुछ दिनों तक कोहरे का असर बना रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार उत्तराखंड के पर्वतीय इलाकों में दो महीने के बाद बारिश और बर्फबारी की उम्मीद जगी है। बर्फबारी हुई तो इसका असर मैदानी इलाकों में भी दिखा। दिल्ली, उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा तक में ठंड हो गई, जहां ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना के चलते ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हल्की बारिश और बर्फबारी होने के आसार हैं। पिछले साल नवंबर की शुरुआत से प्रदेश के ज्यादातर क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी नहीं होने के कारण मौसम शुष्क बना हुआ है। इस कारण प्रदेश में सूखे का संकट भी मंडरा रहा है। बारिश न होने के कारण किसानों और बागवानों के सामने दिक्कतें हो गई हैं। वहीं लोगों के स्वास्थ्य के लिए भी मौसम प्रतिकूल बना हुआ है। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए live मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।